नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। नवरात्रि के दिनों में तुलसी को छूकर चुपचाप तीन बार बोल दें ये दो शब्द, जो भी मांगोगे तुरंत इच्छा पूरी होगी। दोस्तों, हमारे हिंदू धर्म में तुलसी पूजन का विशेष रूप से महत्व बताया गया है, क्योंकि तुलसी के पौधे को माँ लक्ष्मी जी का प्रतीक माना जाता है। कहा जाता है कि नवरात्रि के दिनों में जिस घर में हर रोज तुलसी की पूजा की जाती है, उस घर में कभी भी दरिद्रता और दुर्भाग्य का वास नहीं होता और उस घर में सदैव माँ लक्ष्मी जी का वास रहता है। साथ ही तुलसी की पूजा करने से मोक्ष की प्राप्ति होती है और पापों का नाश होता है। कहते हैं कि जिस घर में नवरात्रि के दिनों में तुलसी का पौधा होता है, वहाँ देवी देवताओं का निवास होता है। साथ ही तुलसी उस घर की नकारात्मक ऊर्जाओं को समाप्त कर देती है और घर में केवल और केवल सकारात्मक ऊर्जा का संचार करती हैं। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार नवरात्रि के दिनों में तुलसी पूजन करने से धन संपदा, वैभव, सुख और समृद्धि की प्राप्ति होती है और माँ लक्ष्मी जी हमेशा प्रसन्न रहती हैं। वहीं पद्म पुराण की अगर बात करें तो पद्म पुराण के अनुसार जहाँ तुलसी का पौधा होता है वहाँ ब्रह्मा, विष्णु, शंकर यानी त्रिदेवों का निवास स्थान होता है और तुलसी की पूजन करने से महापाप भी उसी प्रकार नष्ट हो जाते हैं जैसे सूर्य के उदय होने पर अंधकार नष्ट हो जाते हैं। आपके घर में गृह क्लेश रहता हो या फिर घर में हमेशा गरीबी बनी रहती है या पैसा आता तो है लेकिन टिकता नहीं हो या फिर जीवन में किसी न किसी तरह कोई विघ्न बाधाएं परेशानी आती रहती है, तो आज हम आपको एक खास मंत्र के बारे में बताने जा रहे हैं। यदि इस मंत्र का जाप आप नवरात्रि के दिनों में तुलसी पूजन के दौरान करते हैं तो मात्र कुछ ही दिनों के अंदर आपको हर परेशानी आपकी दूर हो जाएगी और घर में स्थायी रूप से माँ लक्ष्मी जी का वास रहेगा। साथ ही साथ घर में खुशहाली का वातावरण भी बना रहेगा। घर में कभी दुख दरिद्रता का वास नहीं होगा। तो आइए जानते हैं इस खास मंत्र के बारे में। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के बीच शेयर कर दीजिएगा और यदि पहली बार आए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। मंत्र जाप के लिए रोज की भांति अपने इष्ट देव की पूजा पाठ जरूर करें। इसके बाद तुलसी के पास जाकर सबसे पहले तुलसी जी को प्रणाम करें। इसके बाद तुलसी को शुद्ध जल अर्पित करें। आप चाहें तो गंगा जल भी अर्पित कर सकते हैं। इसके बाद उन्हें सिंदूर और हल्दी चढ़ाएं। ये तुलसी का श्रृंगार होता है जो हर किसी को पसंद है। इसके बाद तुलसी के नीचे घी का दीपक प्रज्वलित करें और धूप अगरबत्ती भी जरूर करें। तुलसी के साथ परिक्रमा अवश्य करें। इसके बाद तुलसी के सामने बैठकर कम से कम ग्यारह बार या फिर तीन बार तुलसी की माला से एक खास मंत्र का जाप करें। चुपचाप करना है, कम से कम तीन बार जरूर आपको चुपचाप बोल देना है इस खास मंत्र को। मंत्र कुछ इस प्रकार से है: महाप्रसाद जननी सर्व सौभाग्यवर्धिनी आदि व्याधि हरा नित्यम तुलसी त्वम नमोस्तुते। एक बार फिर से सुनिए, महाप्रसाद जननी सर्व सौभाग्यवर्धिनी आदि व्याधि हरा नित्यम तुलसी त्वम नमोस्तुते। इस मंत्र का जाप आप अवश्य करें नवरात्रि के दिनों में। मंत्र जाप के बाद अपनी सभी मनोकामनाएं तुलसी को छूकर बोल दें। नवरात्रि के दिनों में तुलसी को छूकर अपनी मनोकामना बोले इस मंत्र को बोलते हुए। ऐसा करने से आपकी मनोकामना सीधे भगवान तक पहुंचती है। जैसे कि आप जानते हैं कि तुलसी भगवान विष्णु जी को बहुत प्रिय है। इसके साथ ही साथ माता लक्ष्मी जी भी पसंद करते हैं, क्योंकि माता लक्ष्मी जी का प्रतीक माना जाता है। इसके अलावा भगवान विष्णु जी की आराधना ब्रह्मा भी करते हैं, साथ ही शिव जी भी करते हैं। यानी कि घूम फिर कर बात कहें तो त्रिदेवों की कृपा आप पर बनी रहेगी। इस मंत्र के प्रभाव से खुद भगवान को आपकी इच्छा अवश्य पूरी करनी पड़ेगी और इसके लिए वो विवश हो जाएंगे। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय माँ लक्ष्मी।